नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका, मैं हूँ आपके साथ जोतिश गुरू शिरो मनी सचे, मित्रो, कैसी है आपके नक्षत्रों की चाल, कैसा है आपके ग्रहों का हाल, आईए जान लेते हैं दैनिक राशी वल में, तो शुरुआत करते हैं मेश राशी से, मेश राशी, समा किसी की जिम्मेदारी आज ना लें, तो आपके लिए बेतर होगा, घर का बना हुआ खाना खाएं, धन हानी की संभावना से आप बचेंगे, शुबरंग है आपके लिए गुलाबी, आज साता नाच का दान जरूर करें मिथुन राशी, मित्रों के साथ वाद विवाद खत्म होगा, अकारण फिजूल घर्ची से बचिये, रुके विधन की प्राप्ती आपको हो जाएगी, शुबरंग है आपके लिहरा, आज गणेश मंत्रों का जाव जरूर करें करकराशी, सलाह लेने से आपका कारिया बन जाएगा, सफल भी होगा, पारिवारे क्रिष्टों का तनाव खत्म होगा, अभी विदेश यातरा ना करें, शुबरंग है आस्मानी, आज चने की दाल का दान जरूर करें बात करते हैं सिंग राशी की, ज्यादा गुस्सा करने से आपका काम बिगड सकता है, लंबी यातरा का योग टाल दे, शाम तक आपका मन परेशान रहे का, शुबरंग है आपके लिए मरून, आज लाल फल और मिठाई का दान जरूर करें कन्य राशी, आज परिवार के साथ कहीं भार गूमने जा सकते हैं, संपत्ती के मामलों में आज सफल होंगे, अपने घर पर समय से पहले पहुँचिए, शुबरंग है आपके लिए नीला, आज सरस्वती चाले सका पाट करने से बिगड़ी हुई बात बन जाएगी तुला राशी, व्यापार में आपको लाप की प्राप्ती होगी, अपने कारे को समय पर करें, नौकरी में तरक्की का योग बना हुआ है, शुबरंग है आपके लिए आस्मानी, आज देवी लक्षमी को एक लाल फल और फूल ज़रूर अपित करें व्रश्चिक राशी की बात कर लेते हैं, परिवार में शान्ती बनाए रखें, बड़े बुजर्गों का आशिरवात जरूर लें, अपने लक्षे पर ध्यान दे, शुबरंग है आपके लिए जामुनी, आज एंग मंतर का साथ बार चाप करें दनुराशी, वित्यार्ती को इला परवाही ना करें, आज आपका कीमती समान गुम हो सकता है, शेर मार्केट से आपको लाब होगा, शुबरंग है पीला, आज कन्याओं को मिठाई जरूर खिलाएं, बात करते हैं मित्रूमकर राशी की, अपनों को नजर अंदाज ना करें महतोपून कारे आपका सफल होगा, फल सबजियों का दान करने से आपको शुबता मिलेगी, शुबरंग है आपके लिए आसमानी, आज एक गुलाबी वस्तर किसी कन्या को जरूर दें, कुम्बराशी की बात करते हैं, आज सेहत में सुधार होगा, छोटी सी बात पर किसी से उलजियेगा नहीं, जरूरत पढ़ने पर बुजर्गों की सलाह लें, शुबरंग है आपके लिए हरा, आज मिठाई किसी कन्या को जरूर दें, मिल राशी, अचानक सेहत में गिरावट आ सकती हैं, लापरवाही करने से बचिये, धार में किस थल पर जाने का योग है, शु इनने उपायों को राशी के अनुसार करने का प्रयाज जरूर करें, ताकि किसी भी ग्रह का कोई नकारात्मक प्रभाव आप पर ना पढ़ें, तो दीजिये मुझे इजाजत, नमस्कार